Hello friends, good evening to everyone. सभी शिक्षकों का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel I S ANSARI पर। और आज हमारे फर्स्ट पेपर की सेकंड क्लास है। कल हमने 60 क्वेश्चन सॉल्व किए थे यहाँ पर ऑब्जेक्टिव, और आज उससे आगे के जो क्वेश्चन है वो आपके सामने लेकर आ चुके हैं। ये क्लासेस आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण सिद्ध होंगी, तो आप इन क्लासेस को ज़रूर अटेंड कीजिएगा और क्लासेस को पूरा देखिएगा और वीडियो को शेयर भी कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और जल्द ही आपके जो दूसरे सब्जेक्ट हैं उनकी क्लासेस भी स्टार्ट हो जाएंगी। तो चलिए दोस्तों, फर्स्ट पेपर वर्तमान भारतीय समाज प्रारंभिक शिक्षा, इसका सेकेंड क्लास आज हम यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। इससे पहले वाली क्लास में हमने 60 क्वेश्चन को देख लिया था, उसके बाद अगला क्वेश्चन आज हम यहाँ पर देख रहे हैं। तो अगला हमारा क्वेश्चन है, शिक्षा की प्रथम पाठशाला कहा जाता है। जो एजुकेशन की प्रथम पाठशाला होती है, यानी कि पहला स्कूल होता है, वो क्या होता है? राज्य होता है, परिवार होता है, समाज होता है या फिर समुदाय होता है। तो दोस्तों जो परिवार होता है वो शिक्षा की प्रथम पाठशाला कहाँ कहा जाता है, जहाँ पर माँ बाप रहते हैं, ठीक है। तो परिवार जो होता है वो शिक्षा की प्रथम पाठशाला कहा जाता है। इसके अलावा हमारा जो दूसरा क्वेश्चन है अगला, वो है माताएं आदर्श अध्यापिकाएं हैं और घर द्वारा दी जाने वाली अनौपचारिक शिक्षा ही सबसे अधिक प्रभावशाली और स्वाभाविक है। ये किसने कहा है? यहाँ पर एक कथन दिया हुआ है और आपसे पूछा है कि ये किसने कहा है। तो दोस्तों ये जो कथन है ये फ्रॉवेल का है, ये आपको याद रखना है, जिसमें बताया गया कि जो माताएं हैं, जो माताजी होती हैं हमारे घर पर, वो आदर्श अध्यापिकाएं हैं और घर के द्वारा दी जाने वाली जो अनौपचारिक शिक्षा है वो ही सबसे अधिक प्रभावशाली और स्वाभाविक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, ये फ्रॉवेल का कथन है। अगले क्वेश्चन की तरफ हम यहाँ पर बढ़ रहे हैं और हमारा अगला सवाल है, बालक की शिक्षा का जो आरंभ है वो कहाँ से होता है? बालक जो शिक्षा ग्रहण करता है वो कहाँ से स्टार्ट हो जाता है उसका शिक्षा ग्रहण करना, विद्यालय से, परिवार या घर से, समाज से या सभी से। तो दोस्तों विद्यालय में तो बच्चा बहुत बाद में पहुंचता है, ठीक है, जब चार पाँच साल का हो जाता है, ठीक, उसके बाद ही पहुंचता है गवर्नमेंट स्कूल में। तो आपको बताइए पाँच या छः साल के बाद ही एडमिशन होता है। लेकिन हमारा जो परिवार होता है या जो घर होता है वहाँ से स्टूडेंट्स को जो है वो एजुकेशन मिलना स्टार्ट हो जाती है धीरे धीरे। वहाँ पर कई सारी चीज़ें जो बच्चा है वो स्कूल जाने से पहले ही सीख लेता है। तो यहाँ पर जो बालक की शिक्षा का प्रारंभ होता है, ठीक है, वो घर से ही या परिवार से ही स्टार्ट हो जाती है बच्चे की शिक्षा। इसके बाद यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन है, ठीक है, इस सवाल का आपका राइट आंसर होगा परिवार या घर से। उसके बाद चौंसठ नंबर का आपका सवाल है, घर शिक्षा का सर्वोत्तम स्थान और बालक का प्रथम विद्यालय है, ये किसने कहा है? घर जो होता है वो शिक्षा का सबसे उत्तम स्थान होता है और बालक का पहला विद्यालय भी कहा गया है, ठीक है। तो ये किसने कहा ये आपको बताना है। तो इस सवाल का आपका राइट आंसर होगा पेस्टोलॉजी ने ये कहा है कि घर शिक्षा का सर्वोत्तम स्थान और बालक का प्रथम विद्यालय, तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा पेस्टोलॉजी। उसके बाद आपका अगला सवाल है, सम्मिलित परिवार व्यवस्था के टूटने से विद्यालय पर अतिरिक्त बोझ पड़ रहा है। सम्मिलित परिवार व्यवस्था के टूटने से विद्यालय पर अतिरिक्त बोझ पड़ रहा है, ये कथन सत्य है या फिर असत्य है? तो दोस्तों ये सत्य कथन है, ये आपको याद रखना है। इसके बाद यहाँ पर अगला सवाल है आपका, केवल घर में ही बालक के चरित्र का निर्माण किया जा सकता है। केवल घर में ही बालक के चरित्र का जो निर्माण है वो किया जा सकता है। तो दोस्तों ये भी आपका सत्य कथन है, ये आपको याद रखना है। इसके बाद आपका अगला सवाल है, शिक्षा के साधन के रूप में घर का क्या कार्य है? जो शिक्षा है उसके साधन के रूप में जो घर होता है उसका क्या कार्य होता है? बालक का भावात्मक विकास करना, बालकों को मनमानी करने की स्वतंत्रता देना, बालक को केवल अपने अनुभव से सीखने देना, ये उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इस सवाल का आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा जाएगा बालक का भावात्मक विकास करना, जो भावनाएं होती हैं उनका विकास करना बच्चे के अंदर, ठीक है। मनमानी करने की स्वतंत्रता देना ऐसा कोई कार्य नहीं होता है घर का, या फिर केवल अनुभव सीखने देना ऐसा भी कोई कार्य नहीं होता है, ठीक है। तो बालक का भावात्मक विकास करना ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद हम बढ़ेंगे अगले सवाल की तरफ, और अगला सवाल आपका परिवार समूह प्रथम मानव पाठशाला है। परिवार जो समूह है वो मानव की प्रथम पाठशाला यानी कि बच्चे की पहला स्कूल है, ऐसा ऊपर भी आपको बताया गया था। प्रत्येक व्यक्ति की अनौपचारिक शिक्षा सामान्य रूप से परिवार में ही स्टार्ट हो जाती है, जिसकी अभी मैंने आपको बताया जो अनौपचारिक शिक्षा है वो बच्चे की परिवार में ही धीरे धीरे स्टार्ट हो जाती है, जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता जाता है। बालक का बहुत महत्वपूर्ण समय परिवार में ही बीतता है। ये कथन दिया हुआ है पूरा, और ये कथन किसका है ये आपसे पूछे जा रहा है, तो ये वोगार्ड्स का कथन है, ये आपको याद रखना है। इस सवाल का राइट आंसर होगा वोगार्ड्स। इसके बाद आपका अगला सवाल है 69 नंबर, अच्छे घर या परिवार में आवश्यक गुण क्या होने चाहिए। यहाँ पर अच्छे घर या परिवार के जो गुण है, जो आवश्यक गुण है, वो यहाँ पर आपको बताने के लिए कह रहा है। तो चलिए देख लेते हैं इस सवाल का राइट आंसर क्या होगा। जिसका वातावरण सुखद और प्रेमपूर्ण हो, जिसमें भावात्मक संतुलन हो, जिस परिवार में लोगों की संख्या अधिक हो, जिसमें बच्चों को कठोर अनुशासन में रखा जाता हो, ये तो बिल्कुल ही आपका राइट गलत होगा आंसर, ठीक है, चौथा वाला, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हो जिस परिवार में लोगों की संख्या अधिक हो, ऐसा आवश्यक नहीं है, ठीक है, ऐसा बिल्कुल आवश्यक नहीं है कि परिवार में लोगों की संख्या अधिक हो तभी वो अच्छे गुण वाला यहाँ पर जो परिवार है वो माना जाएगा। जिसमें भावात्मक संतुलन हो, ठीक है, ये भी ज़रूरी नहीं है। जिस घर या परिवार का वातावरण सुखद और प्रेमपूर्ण हो, ठीक है, वो यहाँ पर आवश्यक गुण माने जाएंगे एक अच्छे घर या परिवार के, ठीक है। तो इस सवाल का आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन आ, जिसका वातावरण सुखद और प्रेमपूर्ण हो, अच्छे घर या परिवार में ये आवश्यक गुण देखे जाते हैं। इसके बाद आपका अगला सवाल है सत्तर नंबर का, पारिवारिक शिक्षा के कौन-कौन से सिद्धांत हैं। जो पारिवारिक शिक्षा होती है उसके कौन-कौन से सिद्धांत हैं। बाल मनोविज्ञान का ज्ञान, सहानुभूतिपूर्ण व्यवहार, खेल द्वारा शिक्षा विधि, ये उपयुक्त सभी। तो पारिवारिक शिक्षा के ये सभी सिद्धांत हैं। तो इस सवाल का आपका राइट आंसर होगा उपर्युक्त सभी, द ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। उसके बाद आपका इकहत्तर नंबर का सवाल है, विद्यालय घर और बाह्य जीवन को जोड़ने वाली कड़ी है। विद्यालय जो है, जो आपका विद्यालय होता है स्कूल, वो घर और बाह्य जीवन को जोड़ने वाली कड़ी है। तो ये बिल्कुल सत्य बात है, ठीक है। विद्यालय से बच्चा कई सारी चीज़ें सीखता है और बाह्य जीवन की चीज़ें भी विद्यालय से ही जो बच्चा है वो सीख लेता है। इसके बाद आपका राइट आंसर हो जाएगा सत्य बात है, विद्यालय जो है वो घर और बाह्य जीवन को जोड़ने वाली एक कड़ी है। इसके बाद आप अगले सवाल की तरफ बढ़ेंगे और अगला सवाल आपका बहत्तर नंबर का, गुरुदेव के नाम से कौन विख्यात हुए? गुरुदेव के नाम से कौन विख्यात हुए, यानी कि किन्हें गुरुदेव के नाम से जाना जाता है? तो रविंद्रनाथ टैगोर को गुरुदेव के नाम से जाना जाता है, ये आपको याद रखना है। इसके बाद हम अगले सवाल की तरफ बढ़ रहे हैं और हमारा अगला सवाल है तिहत्तर नंबर का, शिक्षक दिवस किस समाजशास्त्री के जन्म दिवस के रूप में मनाया जाता है? जो टीचर्स डे आप मनाते हैं, ठीक है, शिक्षक दिवस, वो किस समाजशास्त्री के जन्म दिवस के रूप में मनाया जाता है? यानी कि जिस तरह आप टीचर्स डे मनाते हैं उस दिन किनका जन्मदिन भी होता है, ये आपको बताना है। तो डॉक्टर राधा कृष्णन जी का जन्मदिन होता है और इनके उपलक्ष्य में ही, जन्मदिन के उपलक्ष्य में ही शिक्षक दिवस जो है वो मनाते हैं। तो इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा डॉक्टर राधा कृष्णन। उसके बाद आपका अगला सवाल है, गिजू भाई का जन्म कौन से स्थान पर हुआ था? यानी कि जो गिजू भाई थे उनका जन्म कहाँ पर हुआ था? तो इनका जन्म जो था चित्तल महाराष्ट्र राज्य में हुआ था, ये आपको याद रखना है। इसके बाद आपका अगला सवाल है पचहत्तर नंबर का, गिजू भाई बधेका का जन्म कौन से सन में हुआ था? यहाँ पर स्थान पूछा और यहाँ पर सन पूछा है, तो दोनों ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपको याद रखना है। तो गिजू भाई बधेका का जो जन्म है वो चित्तल महाराष्ट्र में हुआ था और सन अठारह सौ पिचासी में हुआ था, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो और उसके बाद आपका अगला सवाल है, गिजुभाई बधेका ने शिक्षा संबंधी कुल कितनी पुस्तकें लिखी हैं? तो इन्होंने कुल चौदह पुस्तकें लिखी हैं, ये आपको याद रखना है। उसके बाद आपका अगला सवाल है सतहत्तर नंबर का, बालक को स्वयं ही ज्ञान प्राप्त करने का अवसर दिया जाना चाहिए, शिक्षक को उसके कार्य में कम हस्तक्षेप करना चाहिए, ठीक है। बालक खुद से सीखता है तो अच्छे से सीखता है और ज्ञान प्राप्त करता है, खुद से सीखा हुआ ज्ञान ज़्यादा समय तक बच्चे को यहाँ पर याद रहता है, ठीक है। तो ऐसे में इन कथन यहाँ पर दिया हुआ है कि बालक को खुद यानी कि स्वयं ही ज्ञान प्राप्त करने के अवसर दिए जाने चाहिए, शिक्षक को उसके कार्य में हस्तक्षेप कम करना चाहिए। ये किसका कथन है? तो ये मॉन्टेसरी का कथन है, ये आपको याद रखना है, मॉन्टेसरी इनका कथन है। इसके बाद आपका अगला सवाल है, प्रकृति के स्वामी की ओर से हर वस्तु सुंदर होती है। प्रकृति के स्वामी की ओर से हम जितनी भी वस्तुएं देखते हैं वो अपने आप में सुंदर होती हैं, परंतु मानव के हाथ में पहुंचने पर खराब हो जाते हैं। ये कथन किसका है? ये कथन दिया हुआ और पूछ रहा है कि ये किसका कथन है, तो ये रूसो का कथन है, ये आपको याद रखना है। इसके बाद अगला सवाल है सेवेंटी नाइन नंबर का, शिक्षा सामाजिक संबंधों का जाल है। शिक्षा क्या है? सामाजिक संबंधों का एक जाल है। ये किसका कथन है ये आपको बताना है, तो ये मैकाइवर का कथन है, ये आपको याद रखना है। इसके बाद हम बढ़ेंगे अगले सवाल की ओर। अगला सवाल है आपका अस्सी नंबर का, समाज की सबसे छोटी इकाई क्या है? हमारा जो समाज है उसकी सबसे छोटी इकाई व्यक्ति है, क्योंकि व्यक्ति से ही परिवार बनता है और परिवार से ही हमारा जो समाज है वो बनता है, ठीक है। तो व्यक्ति जो है वो समाज की सबसे छोटी इकाई है।
ये आपको याद रखना है, ठीक है। व्यक्ति समाज की सबसे छोटी इकाई है। इसके बाद आपका अगला सवाल है, घर ही बालक की शिक्षा के लिए सर्वोत्तम स्थान है। घर जो है वो बालक की शिक्षा के लिए सबसे उत्तम स्थान है। अभी शुरू में भी मैंने आपको पढ़ाया, तो ये बात बिल्कुल सही है। घर पर बच्चे को अनौपचारिक शिक्षा आसानी से मिल जाती है। इसके बाद आपका अगला सवाल है, जनसंचार के साधनों को मुख्यतः कितने भागों में बांटा जा सकता है? तो जनसंचार के साधनों को मुख्यतः तीन भागों में बांटा जा सकता है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो उसके बाद है आपका अगला सवाल, कोठारी आयोग का गठन कब किया गया था? कोठारी आयोग जो था शिक्षा से रिलेटेड, इसका जो गठन था वो कब किया गया था? तो इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा सन उन्नीस सौ चौंसठ में कोठारी आयोग का गठन किया गया था। इसके बाद आप अगले सवाल की ओर बढ़ेंगे और चौरासी चौरासी नंबर का आपका सवाल है, राष्ट्रीय बाल श्रम नीति कब घोषित की गई थी? तो दोस्तों इस सवाल का आपका राइट आंसर हो जाएगा सन उन्नीस सौ सतासी में राष्ट्रीय बाल श्रम नीति की घोषणा की गई थी। इसके बाद आपका पिचासी नंबर का अगला सवाल है, पारिस्थितिकी असंतुलन का एक महत्वपूर्ण गतिक कारक क्या है? जो पारिस्थितिकी असंतुलन है वो उसका एक महत्वपूर्ण गतिक कारक जो है वो रोजगार में वृद्धि है या तीव्र जनसंख्या वृद्धि है या सुविधाएं या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो महत्वपूर्ण गतिक कारण है वो है तीव्र जनसंख्या वृद्धि। पारिस्थितिकी में जो असंतुलन इस समय बना हुआ है उसका जो गतिक कारण है वो है तीव्र जनसंख्या वृद्धि के कारण ही पारिस्थितिक असंतुलन बना हुआ है। इसके बाद छियासी नंबर का आपका अगला सवाल है, जनसंख्या वृद्धि पर नियंत्रण का उपाय क्या है? जो जनसंख्या लगातार बढ़ रही है इसकी वृद्धि पर किस तरह से हम रोक सकते हैं, वृद्धि को किस तरह से रोक सकते हैं, वृद्धि का उपाय, वृद्धि पर नियंत्रण का उपाय क्या है? शोध है करना चाहिए, आर्थिक क्रियाकलाप, शिक्षा या महामारी। तो इस समस्या का जो सबसे अच्छा हल है वो होगा शिक्षा। हमें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शिक्षित करना चाहिए ताकि जनसंख्या वृद्धि पर नियंत्रण रखा जा सके। अगर यहाँ पर लोग एजुकेटेड होंगे तो वो कहीं ना कहीं जनसंख्या पर नियंत्रण रख सकते हैं। और इसके साथ ही अगला सवाल है सतासी नंबर का, जातिवाद का उद्गम स्रोत क्या है? जातिवाद का उद्गम स्रोत क्या है? तो जाति ही जो है वो जातिवाद का उद्गम स्रोत है। इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा आपका बा जाति। इसके बाद आपका अगला सवाल है अठासी नंबर का, सांप्रदायिकता उन्मूलन के लिए प्रमुख भूमिका अदा कर सकता है। सांप्रदायिकता उन्मूलन के लिए जो प्रमुख भूमिका है वो क्या अदा कर सकता है? समाज सुधार, प्रचार प्रसार, शिक्षा या मीडिया। तो सांप्रदायिकता उन्मूलन के लिए जो प्रमुख भूमिका है वो शिक्षा के द्वारा अदा की जा सकती है, ठीक है। इसके बाद आपका अगला सवाल है नवासी नंबर का, आपको याद रखना है, निम्नलिखित में से कौन सा भौतिक प्रदूषण नहीं है? ठीक है, फिजिकल पॉल्यूशन नहीं है। जो भौतिक प्रदूषण आपने देखे ही होंगे, तो भौतिक प्रदूषण निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है?
जब सामाजिक प्रदूषण, वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, मृदा प्रदूषण, इन प्रदूषणों को आप देखते होंगे, वायु प्रदूषित हो जाती है, भौतिक रूप से मृदा प्रदूषित हो जाती है या जल प्रदूषित होता है, ये सारी चीज़ें आपको दिखाई देती हैं। सामाजिक प्रदूषण जो है वो कोई भौतिक प्रदूषण नहीं है, समाज में किस तरह से प्रदूषण होता है ये चीज़ें आपको देखना है। तो इस सवाल का आपका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा सामाजिक प्रदूषण, ये भौतिक प्रदूषण नहीं है। इसके बाद आपका अगला सवाल है, जल संरक्षण की ब्रिडा पद्धति कहाँ पर प्रचलित है, किस राज्य में प्रचलित है, ये आपको बताना है। जो जल का संरक्षण किया जाता है इसकी पद्धति है एक ब्रिडा, ये किस राज्य में संचालित है ये आपको बताना है। तो इस सवाल का आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा गुजरात राज्य में प्रचलित है। अगला सवाल आपका इक्यानवे नंबर का, गंगा कार्य योजना की शुरुआत कब की गई थी? जो गंगा कार्य योजना की शुरुआत की गई थी वो आपकी उन्नीस सौ पिचासी में की गई थी, ये आपको याद रखना है। अगला सवाल आपका, वैश्वीकरण के उद्देश्य क्या है? ठीक है, वैश्वीकरण के उद्देश्य उदारीकरण, निजीकरण, संतुलित विकास से उपयुक्त सभी। तो वैश्वीकरण के ये सभी उद्देश्य हैं, उदारीकरण भी है, निजीकरण भी है और संतुलित विकास, ये सारे के सारे वैश्वीकरण के उद्देश्य हैं। तो इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा उपर्युक्त सभी वैश्वीकरण के उद्देश्य हैं। इसके बाद आपका अगला सवाल है तिरानवे नंबर का, निम्नलिखित में से प्रकृतिवाद का संस्थापक कौन था? जो प्रकृतिवाद है उसका संस्थापक कौन था ये आपसे पूछा जा रहा है। तो रूसो प्रकृतिवाद का संस्थापक था, ये आपको याद रखना है। रूसो प्रकृतिवाद का संस्थापक था, तो इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा आपका रूसो। इसके बाद आपका अगला सवाल है, प्रकृतिवाद को शिक्षा में चरमोत्सर्क चरमोत्कर्ष प्रदान किसने किया था? ठीक है, तो अभी आपने पढ़ा था जो प्रकृतिवाद के संस्थापक थे रूसो, इन्होंने ही यहाँ पर शिक्षा में चरमोत्कर्ष प्रदान किया प्रकृतिवाद को, ये आपको याद रखना है। इसका राइट आंसर हो जाएगा रूसो इसका भी। अगला सवाल आपका 95, प्रकृतिवाद का श्रेष्ठ योगदान शिक्षा के किस क्षेत्र में? जो प्रकृतिवाद है इसका जो सबसे उच्च स्थान है, उच्च योगदान है, जो श्रेष्ठ योगदान है वो शिक्षा के किस क्षेत्र में है? तो ये शिक्षण विधि में है। ठीक है, प्रकृतिवाद की शिक्षण विधि आपने आगे अभी पढ़ेंगे। ठीक है, तो प्रकृतिवाद का श्रेष्ठ योगदान शिक्षा के क्षेत्र में है, शिक्षण विधि। ठीक है, इसे आपको ध्यान रखना है। इसके बाद आपको अगला सवाल देखना है, निम्नलिखित में से कौन प्रकृतिवादी हैं? ठीक है, तो स्पेंसर ये भी प्रकृतिवादी हैं और रूसो के बारे में अभी आपने ऊपर पढ़ाई है रूसो। ठीक है, और स्पेंसर ये प्रकृतिवादी हैं, आपको याद रखना है। उसके बाद सत्तानवे नंबर का आपका क्वेश्चन है, शिक्षा में प्रयोजनवादी शिक्षा क्या है? शिक्षा में जो प्रयोजनवादी शिक्षा है वो क्या है? बाल केंद्रित है, विषय केंद्रित है, पाठ्यक्रम केंद्रित है या अनुभव केंद्रित है? तो इस सवाल का आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अनुभव केंद्रित है। जो आपकी प्रयोजनवादी शिक्षा है वो अनुभव केंद्रित है। इसके बाद आपका अगला सवाल है अट्ठानवे नंबर का, ये आपको देखना है यहाँ पर प्रयोजनवाद का जन्म स्थान कहाँ पर है? जो प्रयोजनवाद है उसका जन्म स्थान कहाँ पर है ये आपको बताना है। तो इस सवाल का आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अमेरिका। प्रयोजनवाद का जन्म स्थान अमेरिका है। इसके बाद आपका अगला सवाल है निन्यानवे नंबर का, पौंडीचेरी में किस महान शिक्षा शास्त्री ने आश्रम की स्थापना की थी? ठीक है, ये आपसे पूछा जा रहा है पौंडीचेरी राज्य में किस शिक्षा शास्त्री ने, किस महान शिक्षा शास्त्री ने एक आश्रम की स्थापना की थी? तो इस सवाल का आपका राइट आंसर हो जाएगा श्री अरविंद घोष जी ने पौंडीचेरी में एक आश्रम की स्थापना की थी, ये आपको याद रखना है। इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा श्री अरविंद घोष। इसके बाद आपका हंड्रेड सौ नंबर का सवाल है, शिक्षा से मेरा अभिप्राय है। यहाँ पर एक कथन दिया हुआ है, बालक और मनुष्य मस्तिष्क और आत्मा में पाए जाने वाले सर्वोत्तम गुणों का चतुर्मुखी है। ठीक है, चतुर्मुखी विकास। बालक और मनुष्य मस्तिष्क और आत्मा में पाए जाने वाले सर्वोत्तम गुणों का चतुर्मुखी विकास है, ये किसका कथन है? तो दोस्तों इस सवाल का आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा महात्मा गांधी जी। ठीक है, ये इनका कथन है महात्मा गांधी जी का। इसके बाद आपका अगला सवाल है 101 नंबर का, सत्यार्थ प्रकाश पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये आपको हमेशा ध्यान रखना है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, कई बार परीक्षा में पूछा जा चुका है। सत्यार्थ प्रकाश पुस्तक के जो लेखक हैं वो स्वामी दयानंद सरस्वती जी हैं, ये आपको याद रखना है और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे आपको हमेशा याद रखना है। सत्यार्थ प्रकाश पुस्तक के जो लेखक हैं वो स्वामी दयानंद सरस्वती जी हैं। इसके बाद आपका अगला सवाल 102 नंबर का यहाँ पर आपको देख लेना है, यहाँ पर एक कथन दिया हुआ है, इसे आप पढ़ेंगे। अविद्या का नाश और विद्या की वृद्धि करनी चाहिए, इस विचार से 1902 में गुरुकुल कांगड़ी की स्थापना की गई। वृंदावन और ज्वालापुर में गुरुकुलों की स्थापना की, ये किसने कहा है? ठीक है, तो इस सवाल का आपका राइट आंसर होगा स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने ये कहा है, ये आपको याद रखना है। उसके बाद आपका अगला सवाल 103 नंबर का, वर्ष 1901 में शांति निकेतन की स्थापना रविंद्रनाथ टैगोर ने की थी, किस स्थान पर है? जो शांति निकेतन की स्थापना की थी रविंद्रनाथ टैगोर जी ने, ये किस जिले में स्थित है, ये यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है। तो इस सवाल का आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा बोलपुर। ठीक है, ये जो शांति निकेतन है जिसकी स्थापना रविंद्रनाथ टैगोर जी ने की थी, ये आपका बोलपुर में स्थित है। इसके बाद आपका अगला सवाल 104 नंबर का, डॉक्टर राधा कृष्णन कमीशन की नियुक्ति सन उन्नीस सौ अड़तालीस उनचास में क्यों की गई थी? जो राधा कृष्णन कमीशन थी इसकी नियुक्ति क्यों की गई थी? तो इस सवाल का आंसर आपको बताना है। आप प्राथमिक शिक्षा के सर्वेक्षण के लिए, मुख्यतः विश्वविद्यालय शिक्षा का सर्वेक्षण हेतु, या फिर माध्यमिक शिक्षा के विकास के लिए, या देश में विकास के लिए। तो इस सवाल का आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा मुख्यतः विश्वविद्यालय शिक्षा का सर्वेक्षण हेतु डॉक्टर राधा कृष्णन कमीशन की नियुक्ति सन उन्नीस सौ अड़तालीस उनचास में की गई थी, ये आपको याद रखना है। इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बा। इसके बाद आपका अगला सवाल है 105 नंबर का, माध्यमिक शिक्षा आयोग उन्नीस का दूसरा नाम क्या है? जो माध्यमिक शिक्षा आयोग उन्नीस सौ तिरपन में बना था, इसका दूसरा नाम क्या है ये आपको बताना है। तो मुदालियर कमीशन, ठीक है, ये इसका दूसरा नाम है। मुदालियर कमीशन को ही माध्यमिक शिक्षा आयोग उन्नीस सौ तिरपन के नाम से जाना जाता है। इसके बाद हमारा अगला सवाल है 106 नंबर का, सन उन्नीस सौ चौंसठ पैंसठ में किस आयोग का गठन किया गया था? तो ये आपको पता ही होगा, कोठारी आयोग का जो गठन है वो सन उन्नीस सौ चौंसठ पैंसठ ईस्वी में किया गया था, ये आपको याद रखना है। इसके बाद आपका अगला सवाल होगा 107 नंबर का, राष्ट्रीय शिक्षा नीति न्यू एजुकेशन पॉलिसी उन्नीस सौ छियासी में संशोधन किस सन में किया गया था? जो नई शिक्षा नीति थी उन्नीस सौ छियासी में आई थी, इसमें संशोधन किया गया था और ये संशोधन किस सन में किया गया था ये आपसे पूछा जा रहा है। तो इसमें जो संशोधन किया गया था वो सन 1990 में किया गया था, ये आपको याद रखना है। इसके बाद हम अगले सवाल की तरफ बढ़ रहे हैं और आपको सारे सवाल के जो आंसर हैं वो याद रखना है। ये जो पीडीएफ फाइल है, जैसे ही आपकी क्लासेस पूरी कंप्लीट हो जाएंगी, ये पीडीएफ फाइल आपको TELEGRAM CHANNEL पर दे दी जाएगी, इसलिए आप TELEGRAM CHANNEL को जरूर ज्वाइन करें। TELEGRAM CHANNEL की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। तो यहाँ पर आपका 108 नंबर का सवाल है, राममूर्ति समिति 1990 में क्यों गठित की गई थी? जो राममूर्ति कमेटी थी वो 1990 में गठित की गई थी, तो ये क्यों गठित की गई थी ये आपको बताना है। इसमें आपके चार ऑप्शन है, यूनिवर्सिटी शिक्षा में सुधार के लिए, बालकों के पाठ्यक्रम का बोझ कम करने के लिए, राष्ट्रीय शिक्षा नीति दो हज़ार उन्नीस सौ छियासी की समीक्षा के लिए या माध्यमिक शिक्षा के व्यवसायीकरण हेतु। ठीक है, तो ये यहाँ पर ये तो ऑप्शन वैसे ही गलत होगा, शिक्षा का व्यवसायीकरण कभी भी नहीं किया जाएगा, ठीक है, कभी भी नहीं करना है। तो इस सवाल का आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सा, राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी की समीक्षा के लिए राममूर्ति कमेटी 1990 में गठित की गई थी। इसके बाद आपका अगला सवाल है 109 नंबर का, कौन सा दर्शन परम सत्ता को आध्यात्मिक घोषित करता है? जो कौन सा दर्शन है जो परम सत्ता को आध्यात्मिक घोषित करता है, ये आपको बताना है। तो इस सवाल का आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा आदर्शवाद। आदर्शवाद जो है वो ऐसा दर्शन है जो परम सत्ता को आध्यात्मिक घोषित करता है, ये आपको याद रखना है। ठीक है, इसके बाद आपका अगला सवाल है 110 नंबर का, शिक्षा के क्षेत्र में आदर्शवाद की विवेचना की जा सकती है। जो शिक्षा का क्षेत्र है उसमें आदर्शवाद की जो विवेचना है वो किस तरह से की जा सकती है, किस रूप में की जा सकती है, ये आपसे पूछ रहा है। तो इस सवाल का आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन बा, प्रगतिवाद के रूप में की जा सकती है। इसके बाद आपका अगला सवाल 111 नंबर का, ट्रिपल वन, आदर्शवाद का श्रेष्ठ योगदान किस क्षेत्र में है? आदर्शवाद जो है उसका सबसे श्रेष्ठ योगदान जो है वो किस फील्ड में है या किस क्षेत्र में है, ये आपको बताना है। तो इस सवाल का आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा उद्देश्य में। आदर्शवाद का जो श्रेष्ठ स्थान है वो उद्देश्य में है, ये आपको याद रखना है। उसके बाद आपका अगला सवाल है 112 नंबर के, यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है आदर्शवाद के प्रमुख प्रवर्तक कौन से हैं? जो आदर्शवाद है इसके प्रमुख प्रवर्तक कौन है ये आपसे पूछा जा रहा है। आपके सामने चार ऑप्शन है, आपको राइट आंसर टिक करना है। और इस सवाल का आपका जो राइट आंसर हो जाएगा, आदर्शवाद के जो प्रमुख प्रवर्तक हैं वो हैं प्लेटो, सुकरात, कॉन्ट, हीगल और बर्कले। ठीक है, ये आदर्शवाद के प्रमुख प्रवर्तक हैं, ये आपको याद रखना है। इसके बाद आपका अगला सवाल है, भारत की पहली सबाक फिल्म कौन सी थी? ठीक है, यहाँ पर आपसे पूछ रहा है भारत की जो पहली सबाक फिल्म थी, सबाक मतलब जिसमें आवाज़ भी आ रही थी, ठीक है, आवाज़ रिकॉर्ड की गई थी, यानी कि जिसमें ऑडियो भी थी और वीडियो भी थी, दोनों चीज़ें थी, ठीक है। तो ये भारत की पहली फिल्म थी जिसका नाम था आलम आरा, ये आपको याद रखना है और ये जीके का क्वेश्चन भी यहाँ पर बन जाता है, ठीक है। उसके बाद आपका अगला सवाल है 114 नंबर का, और आपको बताना है बौद्धकालीन शिक्षा में उपसंपदा संस्कार कितने वर्ष में होता था। जो बौद्धकालीन शिक्षा थी प्राचीन काल में, उसमें एक संस्कार होता था उपसंपदा संस्कार, ये कितनी एज में होता था ये आपसे पूछा जा रहा है। तो इस सवाल का आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा 20 वर्ष में उपसंपदा संस्कार जो था वो किया जाता था। इसके बाद हम बढ़ रहे हैं अगले सवाल की ओर, और ये जो सवाल है ये 2015 की परीक्षा में आए हुए हैं, तो आपको यहाँ पर ध्यान देना है इन सवालों पर। कई बार क्या होता है सवाल जो है वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से ही पेपर से रिपीट होते हैं, तो इन सवालों पर आपको ज़्यादा ध्यान रखना है। शिक्षा वह है जो जीवन को संपूर्ण सत्ता के साथ सामंजस्य स्थापित करने की शक्ति होती है, ये विचार किसका है ये यहाँ पर पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा स्वामी विवेकानंद जी के ये जो विचार है कि जो शिक्षा वह है जो जीवन को संपूर्ण सत्ता के साथ सामंजस्य स्थापित करने की शक्ति होती है। तो इस सवाल का राइट आंसर आपको हो जाएगा स्वामी विवेकानंद। इसके बाद आपका अगला सवाल है निम्नलिखित में से कौन सा दूरस्थ शिक्षा के अंतर्गत नहीं आता। जो डिस्टेंस एजुकेशन होती है उसके अंतर्गत इसमें से एक जो ऑप्शन जो है वो नहीं आता है। तो कौन सा ऑप्शन नहीं आता है, इसमें व्यक्ति अपने ही स्थान पर सीखता है, तो ये बात बिल्कुल सही है, तो ये तो इसमें आएगा, ठीक है, तो ये ऑप्शन हमारा नहीं होगा, ठीक है, जिससे रिलेट नहीं करेगा वही हमारा ऑप्शन होगा, क्योंकि इसमें नहीं पूछा गया जो नहीं आता है। इसमें संचार माध्यमों का प्रयोग होता है, बिल्कुल होता है, क्योंकि जब व्यक्ति दूरस्थ शिक्षा के माध्यम से शिक्षा ग्रहण करता है तो कोई ना कोई उसमें संचार का माध्यम होगा, चाहे वो ऑनलाइन हो चाहे अदर किसी टाइप से हो, कुछ ना कुछ संचार माध्यम, कम्युनिकेशन का माध्यम, मीडियम कुछ ना कुछ जरूर होगा, तभी व्यक्ति घर से दूर बैठे जो है वो शिक्षा ग्रहण कर सकते हैं, यानी कि दूर बैठकर शिक्षा ग्रहण कर सकता है। इसमें अगला क्वेश्चन है, फिर जो ऑप्शन है आपका वो है, इसमें शिक्षा कक्षा के वातावरण से बाहर दी जाती है। जो शिक्षा है वो कक्षा के वातावरण से बाहर दी जाती है, यानी कि इसमें क्लासेस नहीं होती हैं, बल्कि जो व्यक्ति है या जो स्टूडेंट्स है, जो लर्नर है, वो घर बैठे ही शिक्षा ग्रहण कर सकता है, इसीलिए इसे दूरस्थ शिक्षा कहते हैं। तो ये भी तीनों ऑप्शन आपके बिल्कुल सही हैं, तो ये तीनों नहीं होंगे। तो जो चौथा ऑप्शन है वही आपका बच रहा है, इसमें समय व स्थान का बड़ा महत्व है, तो इसमें समय व स्थान का कोई बड़ा महत्व नहीं होता है, ठीक है, तो यही आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक। समय स्थान का कोई महत्व नहीं होता है इसमें, किसी भी समय आप दूरस्थ शिक्षा को प्राप्त कर सकते हैं और किसी भी स्थान पर बैठकर दूरस्थ शिक्षा को प्राप्त कर सकते हैं, ये इसके अंतर्गत नहीं आता है, तो यही आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसमें ऐसा ऑप्शन पूछा गया था जिसके अंतर्गत नहीं आता, तो द ऑप्शन आपका राइट होगा। अगला सवाल आपसे पूछ रहा है, गांधी जी ने बालकों को शिक्षा प्रदान करने के लिए कितनी शिक्षण पद्धतियों पर बल दिया? तो गांधी जी ने बालकों को शिक्षा प्रदान करने के लिए कुल चार पद्धतियों पर बल दिया गया।
ये आपको याद रखना है। इसके बाद आपका अगला सवाल 118 नंबर का, प्राथमिक शाला में भाषा शिक्षा नामक पुस्तक किसने लिखी है? ठीक है, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा गिजुभाई बधेका ने प्राथमिक शाला में भाषा शिक्षा नामक जो पुस्तक है वो लिखी है। इसके सारे सवाल 2015 की परीक्षाओं में आए हुए हैं, आपको याद रखना है। इसके बाद आज का हमारा जो अंतिम सवाल है 120 नंबर का, यहीं तक आज हम इसे कंप्लीट करेंगे। तो अगला सवाल, अंतिम सवाल है हमारा, पाठशाला को एक बाग, शिशु को पौधा, शिक्षक को माली किसने कहा है? तो ये आपको याद रखना है, ये फ्रॉबेल ने कहा है, ठीक है। पाठशाला को बाग, ठीक है, पाठशाला जो होती है क्लास, ठीक है, उसको क्या कहा है, बाग बोला है फ्रॉबेल ने। और जो शिशु होता है, ठीक है, जो जो शिशु होता है, जो शिक्षा ग्रहण करता है बच्चा, ठीक है, उसे क्या कहा है, उसे पौधा कहा है। और जो शिक्षक होता है उसको बाग का माली बताया है। तो ये जो बताया है वो फ्रॉबेल ने बताया है। ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन भी कई बार रिपीट हो चुका है, ठीक है, और ये बार बार पूछा जाता है, तो इसे आप याद रखेंगे, ये फ्रॉबेल का कथन है, ठीक। तो दोस्तों आज की इस क्लास को हम यहीं पर समाप्त करते हैं। अगर ये क्लास आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिए अपने और फ्रेंड्स के साथ, और आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आगे बहुत जल्दी आपके सारे सब्जेक्ट की जो क्लासेज हैं वो स्टार्ट हो जाएंगी। अभी यहाँ पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की सीरीज सबसे पहले हमने स्टार्ट की, उसके बाद आपके अति लघु उत्तरीय प्रश्न आएंगे, उसके बाद आपके लघु उत्तरीय प्रश्न आएंगे, सेम टू सेम उसी तरह से जैसे कि परीक्षाओं में आपसे प्रश्न पूछे जाते हैं। तो परीक्षा में आपको कोई भी जो कठिनाई है वो नहीं होगी। और जैसे ही आपके ये कोर्स कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हैं वो आपके सॉल्व कराए जाएंगे। अब तक जितनी भी परीक्षाएं हो चुकी हैं UP D.EL.ED की, वो सारे पेपर आपको यहाँ पर ऑनलाइन सॉल्व करा दिए जाएंगे। तो आपको चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे जुड़ जाइए। और दोस्तों आज की इस क्लास को यहीं पर समाप्त करते हैं। Thank you so much for watching this.